बूर्णिंग बच्चो आज हम अपनी हिंदी की जो पाठ्या पुस्तक है सीतीज उसका भाग एक में जो अपना फर्स लेसन है गद्या खंड में प्रेम चंद के दो बैलों की कथा उसको हम आज पढ़ेंगे प्रेम चंद प्रेम चंद का जनम थारा सु असी में बनारस के लमही गाओं में हुआ था उनका मूल नाम धन पतराय था प्रेम चंद का बच्चमन अभावों में बीता और शिक्षा भी ये तक ही हो पाई थी उन्होंने शिक्षा विभाग में नोकरी की परंतु ऐस हैयोग आंदोलन में सक सरकारी नोकरी से त्याग बत्तर दे दिया था और लेखन कारिये के परती पूरी तरह समर्पित हो गए थे सन 1936 में इस महान कथाकार का देहां थो गया प्रेम चंद का जनम कब हुआ बच्चो ठारा सो असी में बनारस के लमी गाह में उन्होंने जो अपनी सिक्षा कहां तक प्रापत की थी बिये तक कहां तक प्रापत की थी बिये तक ए सहयोग अंदोलन में भाग लेने के कान कहां उन्होंने अपनी सरकारी नोकरी छोड़ दी थी और उनकी जो मृत्यू कब हुई थी 1936 में प्रेम चंद की कहानिया मान सुरोवर के आठ भागों में संकलित है सेव खंडो में संकलित है प्रेम चंद जो है कहानियों है में सबसे अधिक जो कहानिया है प्रेम चंद ने ही लिखिया उनकी जो कहानिया लगबग 300 कहानिया लिखिया प्रेम चंद का जो गोदान उपनियास है वो हिंदी का स्रेश उपनियास माना जाता है उन्होंने हंस जागर माधूरी आधि पत्रिकाओं का समपादन भी किया है उन्होंने हांस जागरों जो माधूरी पत्रिका है उनमें समपादन का कारिये किया गया प्रेमचंद जी पहले उर्दु में लिखते थे लेकिन 1907 में 1907 में सोजे वतन जो उनकी पुस्तक परकासीत हुई अंग्रेज सरका शार ने पर्ती बंधित कर दिया था बाद में उन्हें प्रेमचंद के नाम से हिंदी में लिखना आरम किया था प्रेमचंद सहाइत्य को समाजिक प्रिवर्तन का सैशक्त माध्यम मानते थे उन्हें जिस गाउं और शहर के परिवेश को देखा और जिया उसकी अभीवेक्ती उनके कथा साहिते में मिलती है प्रेमचन ने अपने समय में जह गाउं की, सहर की जो भी स्थीति देखी उनको अपने कावे में अभीवेक्त किया गया है किसान और मजदूरों की दैनिये स्थीति, दलीतों का शोशन समाज मिस्त्री की दूरदशा और सवीद स्वाधीनता आंदोलन आधी उनकी रचनाओं के मूल विशे रहे हैं प्रेम चन के कथा साहित्य का संसार बहुत व्यापक है उसमें मनुश्य ही नहीं पसुपक्षियों का भी अदुभूत आत्मियता मिलती है आत्मिता क्या होती है बचो अपनापन बड़ी से बड़ी बात को सरल भाषा में सीधे और संपेक्ष में कहना प्रेम चन के लेखन की परमुख विशेस्ता रही है प्रेम चन की परमुख विशेस्ता रही है उनकी भासा सरल सजीव ए मुहावरेदार है तथा उन्होंने अर्बी फार्सी और अंग्रेजी के प्रचलित सब्दों का प्रियोग कुशलता पूर्वक किया गया है दो बैलों की कथा के माध्यम से प्रेम चन ने क्रिशक समाज और पसुओं के भावनात्मक संबंद का वण किया गया इस कहानी में उन्होंने यह भी बताया है कि संतरता सहज से नहीं मिलती उसके लिए बार बार संग्रस करना पड़ता है इस परकार प्रोक्ष रूप से यह कहानी अजादी के आंदोलन की भावना से जूड़ी है इसके साथ ही इस कहानी में प्रेम चन ने पंच्तंतर और हितोप देश की कथा प्रंपरा का उपयोगुर विकास किया गया है यहाँ पर जो लेखक क्या कहना चाहता है कि इस कहानी के मादम से लेखक भारत वास्यों को अंग्रेजी सासन से स्व्यम को मुक्त करने के लिए प्रेरित करता है जिस परकार कहानी में हीरा और मोती अनेक इठनायों का सामना करते हुए अपने लक्षा को प्रापत कर लेते हैं अर्थात वे गया के स्थात उसके स्थान पर नहीं जाना चाहते थे वो अपने मालिक के पास ही रहना चाहते थे तो अंत में क्या है वो अपने मालिक के पास आ जाते हैं उसी परकार लेखक भारतवासियों को कहना चाहता है कि अपने अज़ादी की लड़ाई के लिए प्रेरित करना चाहता है कि भारतवासियों को अपने मुक्ति के लिए अंग्रेजों के सासन से मुक्त होने के लिए संग अब हम प्रेमचन की जो कहानी है दो बैलों की कता उसको पढ़ेंगे जानवरों में गधा सबसे ज़्यादा बुद्धी हिन समझा जाता है जब हम किसी आदमी को परले दरजे का बेकूफ कहना चाहते हैं तो उसे गधा कहते हैं गधा सचमुच बेकूफ है या उसके सीधेपन उसकी निरापाद शही शुनता से उसे यह पदवी देग गई है इसका निच्चे नहीं किया जा सकता जब हम किसी जिस परकार हम गधे को सबसे ज़्यादा बुद्धी हीन या मुर्ख समझते हैं जब कोई आदमी बार बार किसी बात को समझाने के बाद भी नहीं समझता तो हम उसे क्या कहते हैं गधा कहते हैं जो गधे की ये पदवी है ये बेकूफ है उसके सीधे कण्या उसकी सेहन सिल्था के कान दी गई है यह कोई निच्चे नहीं किया गया गाएं सींग मारती है भ्याई हुई गाएं तो अन्यासी सिहीनी का रुभधान कर लेती है कुटा भी बहुत गरीब जानवर है लेकिन कभी कभी उसे भी क्रोध आ ही जाता है किन्तू गधे को कभी भी क्रोध करते नहीं देखा नहीं सुना और नहीं देखा जितना चाहे गरीब को मारो चाहे जैसी खराब सड़ी हुई घास सामने डाल दो उसके चहरे पर कभी भी ऐसंतो उसकी चाया भी दिखाई नहीं देती हमने हर परकार के जानवर को क्रोध करते हुए देखा है लेकिन गधे है गधे को हमें कभी भी क्रोध करते हुए नहीं सुना है और नहीं देखा चाहे उसे किसी भी परकार के गास डाल दी जो वह उसी को संतूज ठोकर खा लेत वेशाक में चाहे एक दा बार कुलेल कर लेता हूँ पर हमने कभी उसे खुस होते हुए नहीं देखा उसके चहरे पर एक स्थाई विशाद स्थाई रूसे चाया रहता है उसके चहरे पर एक स्थाई उडासी है जो सदा चाय रहती है सुक दुख हानी लाब किसी भी दसा में उसे बदलते नहीं देखा है रिशो मौनय के जितने भी गुण है वे सभी उसमें पराकाश्ट को पहुँच गई है पर आदमी उसे बेखुफ कहता है रीसी मोने के जितने भी गुण होते हैं वो सभी गधे में पाए जाते हैं लेकिन फिर भी आदमी जो है उसे बेफकुफ कहता है सद गुणों का इतना अनादर कहीं नहीं देखा कदाचित कदाचित क्या होता कभी या सायद कदाचित सीधा पंसंसार के लिए उप्युक्त नहीं है देखिये नाभारत वाशियों कोई अफरीका में क्या दूरदशा होती है क्या दूरदशा हो रही है क्यूं अमरीका में उन्हें घुसने नहीं दिया जाता बेचारे सराब नहीं पीते चार पैसे कू समय के लिए बचा कर रखते हैं जी तोड़कर काम करते हैं जी तोड़कर क्या बेटा एक मुहावरा जी तोड़कर काम करना क्या है एक मुहावरे का प्योग किया गया है कि बहुत मेहनत करना किसी से लड़ाई जगडा नहीं करते हैं चार बाते सुनकर गम खा जाते हैं गम खाना क्या होता है धैरिये रखना फिर भी बदनाम है फिर भी क्या है वो बदनाम है यहाँ पर क्या कहना चाहता है जो भारतवाशी है अपने सीधे पन के कान बदनाम है वे ना सराब पीते हैं ना किसी से लड़ाई जगड़ा करते हैं वे सदा महनुत से अपना काम करते हैं ना किसी से लेन देन करते हैं और मुसीबत के दिनों के लिए कुछ बचा कर रखते हैं फिर भी क्या कहलाए जाते हैं वो बदनाम कहे जाते हैं अगर वे भी इंट का जवाब पत्थर से देना सीख जाते तो सायद इंट का जवाब पत्थर से देने कार्थ क्या होता करारा जवाब देना या पूरी सक्ति के साथ परती रोध करना वे सीख जाते तो सायद सब्भय कहलाने लगते जपान की मिशाल सभ्य कहलाने लगते जपान की मिशाल सामने है एक ही विजय ने उसे संसार की सभ्य जातियों में गण्या बना दिया गण्या क्या होता है? समानित कर दिया लेकिन गधे का एक छोटा भाई और भी है जैसे उसे कम ही गधा है और वह है बैल जिसका अर्थ हम गधे का प्रियोग करते हैं उसी से मिलते जूलते अर्थ में बच्चिया के ताउ का भी प्रियोग करते हैं कुछ लोग बैल को साइद बेफ कुफों में सरवस्रेश कहेंगे मगर हमारा विचार ऐसा नहीं है बैल कभी कभी मारता है भी है कभी कभी अडियल बैल भी देखने में आता है और भी कई रीत्यों से अपना ऐसंतोस पर कट कर देते हैं अते उनका स्थान गधे से नीचा है यहां लेखक कहना चाहता है कि गधे का एक उर छोटा भाई है बैल क्यूंकि वहबी गधे के समान सहनशील महनती और सरल सभाव का है कुछ उसे मिलते जूलते अर्थ में बच्ये का ताउ का भी प्रियोग करते हैं यहां क्या कहना चाहता है लेखक कि बच्ये का ताउ बच्या गाएं की सीधी साधी सरल सभाव की संतान होती है बैल उससे भी अधिक सरल होने के कान क्या है बच्ये का ताउ होता है बैल को साध बेवकूफों में सरल श्रेश नहीं कह सकती क्यूंकि बैल सिंग भी मारता है और कभी कभी अपने अडियल सभाव भी बन जाता है इसलिए उसके गधे के नीचे स्थान प्रापत है जूरी कासी के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती दोनों पच्छाई जाती के थे देखने में सुन्दर काम में चोकस धील में उंचे बहुत दिनों साथ रहते रहते दोनों में भाईचारा हो गया था जूरी कासी के दोनों बेलों के नाम क्या थे हीरा और मोती वे उच्छाई जाती कि तो वो देखने में सुन्दर काम में चोकस और धील धील क्या होता कड में उंचे थे बहुत दिनों के साथ रहते रहते दोनों में भाई चारा हो गया था दोनों आमने सामने या आसपास बैठे हुए एक दूसरे से मूख भासा में विचार विन्यम्य करते थे एक दूसरे के मन की बात कैसे समझ जाता था हम नहीं कह सकते अवश्य हुण में कोई ऐसी गुप्त शक्ती सी जिससे जीवों की स्रेश्टा का दावा करने वाला मनुश्य वन्चित होता है जब दोने आमने सामने बैठे थे तो मूख भासा में जो अपने विचार को व्यक्त करते थे जो सकती उनके पास थी जीवों में स्रेश्ट कहे जाने वाले मुनुश्य के पास भी वह सकती नहीं है दोनों एक दूसरे को चाट कर और सूं कर अपना प्रेम परकट करते थे कभी-कभी दोनों सींग भी मिलाया करते थे और विग्रह के नाते से केवल विनोद के भाव से विग्रह क्या होता है लड़ाई जगड़ा करना केवल विनोद के भाव से आत्मिता के भाव से जैसे दोनों में घनिष्टा होते ही धोला चपा होने लगता था मिनोद के भाव का अर्थ क्या होता है बचो मिनोद के भाव का अर्थ क्या होता है केवल मन को बहलाने के लिए और धोला छपा का अर्थ होता है एक दूसरे को धक्का देने और मुक्के से मारने की कीरिया इसके बिना दोस्ती कुछ फुस फुसी कुछ हलकी सी रहती है जिस पर ज़्यादा विस्वास नहीं किया जा सकता जिस वक्त ये दोनों बैल हल या गाड़ी में जोत दिये जाते थे और गर्दन हिला हिला कर चलते थे उस वक्त हर एक की यही चेश्टा होती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा वोज मेरी ही गर्दन पर रहे दिन भर के बाद दोफैर या संदा को दोनों खुलते तो एक दूसरे को चाट चूट कर अपनी थकान मिटा लिया करते थे नाद में खली भूसा पर जाने के बाद दोनों साथ उपते नाद क्या होती है बचो जो पसुमों को चारा खिलाया जाता है जिसमें पसुमों को चारा खिलाया जाता है उसमें भूसा डल जाने के बाद दोनों अपने एक साथ ही उसमें मुझ डालते साथ ही बेटते और साथ ही उस चारे को खाने से हट जाते थे सयोंग की बात है जूरी ने एक बार गोई को सुसुराल भेज दिया बैलों को क्या मालूम वे क्यूं भेजे जा रहे हैं समझे मालिक ने हमें बेच दिया अपना यू बेचा जाना उन्हें अच्छा लगा या रूरा कौन जाने कोन जाने पर जूरी के साले गया को घर तगुई ले जाने में दातों पसीना आ गया पीछे से हांकता तो दोनों दाएं बाएं भागते पगीअ पकड़ कर आगे से खींसता तो दोनों पीछे की ओर जोर लगाते दोनों सिंग नीचे करके हुकारते यहाँ पर दातो पसिना का अर्थ क्या हो गया है बच्चों बहुत प्रिश्रम करना पग्या मतल बैल को बांधने की रसी अगर इसवर ने उन्हें वाने दी होती तो जूरी से पूस्ते तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नहीं उठा रखी अगर इतनी महनत से काम नहीं चलता तो और काम ले ले दे हमें तो तुम्हारी चाकरी में मर जाना कबूल था हमने कभी दानेचारी की शिकायत नहीं की तुमने जो कुछ खिलाया वह सिर जुगा कर खा लिया फिर तुमने हमें इस जालिम के हाथ में क्यों बेच दिया अगर इस्वर्ने हीरा और मौती को अवाज दी होती तो वो कहते जालिम-जालिम इसे किसे कहा गया है गया को वो पूछते कि तुम हम गरीबों को अपने घर से क्यों निकाल रहे हो हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी अगर तुम्हें और महनत चाहिए तो हम और काम करते और तुम्हारी ही सड में तुम्हारे पास रहकर ही काम करके मर जाना हमें तो भी तुम से हमारे दाने चारे की सिकायत नहीं कुई जो कुछ तुम ने खिलाई वही हमने सिर जुका कर खाल या फिर भी तुमने हमें इस जालम के हाथ में क्यों बेच दिया बच्चो आज हमुए लेसन यहीं तक रीट करें Rebel इसको यहां तक रीड करने में, इस लेसुन को यहां तक पढ़ने में, जो हमारे सामने सबदर्थाये है, मुहावरे आए है, उनको एक ब़र फिर पढ़ लेते हैं. परले दर्जे का बेखुभ बहुत मुर्ख होना, बिल्गुल मुर्ख होना, सही शूनता, सहन शीलता, कुलेल क्रीडा करना, कुलेल का अर्थ क्रीडा करना, विशाद उदाशी, कदाचित कभी भी सायद, जी तोड काम करना, जी तोड काम करने का अर्थ क्रीडा करना, इंट का जवाब पत्थर से देना, पूरी शक्ति से परतिरोद करना या करारा जवा गम खाना धैरिये रखना गम खाने का अर्थ क्या होता है बच्चो धैरिये रखना गण्या क्या होता है गण्या होता है समानित गण्या क्या होता है समानित करना इसमें जूरी के कौन से दो बैलों के क्या नाम थे हीरा और मोती वो और कौन से जाती के थे वो पच्छाई जात वो देखने में कैसे थे सुन्दर काम में चोकस और धील का अर्थ क्या है बेटा उंचे कद का होना विग्रे होता है लडाय जगड़ा करना विनोध होता है मन को बहलाने के लिए कारिय करना दोला धपा क्या होता है बच्चो इसका अर्थ क्या होता है एक दूसरे को धका देने और मुक्के से मारने की कीरिया एक दूसरे को धकाया मुक्के समारने की कीरिया इसके आगे और कौन-कौन से वर्ड है देखने नाद, नाद क्या होता है बच्चो जिसमें पस्वों को चारा ढाल दिया जाता जो चारा है वो खिलाया जाता है दांतों पसीने आना बहुत प्रिश्रम करना पगहिया जो बैलों को जिस रस्टी के साथ बांधा जाता उसे क्या बोलते हैं पगहिया जालिम करूर कठोर सभाव का कबूल सभीकार करना ये इनके जो सबदार थे ये हमने दुबारा से रीड कर ली है बच्चो यहां तक ये लैसन अच्छी तरह से रीड करना पढ़ना और अपना जो है ये वर्ड मीनिंग है इनको अच्छी तरह से याद करना ओके बाई बच्चो